बीती रात में एक ऑर्डर इशू हुआ और उस ऑर्डर को देखकर बहुत सारे लोगों के फ़ोन कॉल्स भी आ रहे हैं और वो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि वो ऑर्डर जो है वो एजुकेशन को लेकर है, यानी कि दसवीं और बारहवीं कक्षा के खुलने पर है और बहुत बड़ा कंफ्यूजन जो है वो इस समय लोगों में बना हुआ है। कंफ्यूजन क्या है वो मैं अब आपको बताता हूं। ऑर्डर पर क्या लिखा हुआ है पहले मैं वो आपको बताना चाहूंगा कि बारहवीं कक्षा के जितने भी छात्र हैं अब उनको परमिशन है स्कूल खोलने की, यानी कि जो स्कूल्स हैं वो बारहवीं कक्षा के छात्रों को स्कूल में आने की अनुमति दे सकते हैं, जिसका स्कूल में आने के लिए 50% ही कैपेसिटी रखी गई है, यानी कि 50% से ज़्यादा बच्चे जो है वो स्कूल में एंटर नहीं हो सकते। लेकिन कंफ्यूजन ये नहीं है, कंफ्यूजन ये है कि एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा ये कहा गया है कि जितने भी बच्चे स्कूल आएंगे या फिर जितने भी अध्यापक स्कूल आएंगे सबको वैक्सीनेशन का डोज लगा होना चाहिए। अब सवाल यहां पर यह है कि भारत की अगर मैं बात करूं तो भारत में 18 से ऊपर के जितने भी लोग हैं उनको वैक्सीनेशन हुआ है और 18 से नीचे के जितने भी बच्चे हैं उनको वैक्सीनेशन की कोई भी डोज नहीं लगी है। तो ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि जिन बच्चों के लिए अभी तक वैक्सीन बना ही नहीं है, मार्केट में आया ही नहीं है, तो ऐसा ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा कैसे निकाल दिया गया कि बारहवीं कक्षा के छात्रों को स्कूल आने की अनुमति है लेकिन वैक्सीनेशन डोज जरूरी है। ऐसा ही ऑर्डर में लिखा हुआ है कि दसवीं कक्षा के जो छात्र हैं वो भी स्कूल आ सकते हैं, उनकी भी कैपेसिटी जो है वो पचास प्रतिशत रखी गई है। और यहां पर यहां पर लिखा गया है कि आरटीपीसीआर टेस्ट जो है वो उनके लिए कंपलसरी है, जरूरी है, और वो गेट पर होगा, यानी कि स्कूल गेट पर होगा। तो ऐसे में हिसाब लगाइए कि अगर आप आरटीपीसीआर टेस्ट करवाते हैं तो वो रिपोर्ट आपको दो दिन बाद मिलती है। तो ऐसे में जो बच्चा आरटीपीसीआर का टेस्ट करवाएगा, यानी कि आसान भाषा में मैं ये यूं कहूं कि अगर वो स्कूल गेट पर आरटीपीसीआर टेस्ट करवाता है तो वो दो दिन बाद उसका रिपोर्ट क्या आएगा, नेगेटिव है, पॉजिटिव है, दो दिन बाद उसका रिपोर्ट आएगा। तो क्या वो बच्चा स्कूल जा सकता है या फिर नहीं, ये भी एडमिनिस्ट्रेशन को क्लियर करना होगा। और अगर दो दिन बाद रिपोर्ट आएगी, अगर तीसरे दिन बच्चा स्कूल जाता है और वो तीसरे दिन पॉजिटिव हो जाता है, तो ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय जो है वो प्रशासन के लिए बना हुआ है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जो ऑर्डर हाल ही में निकाला गया है डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से, ये कंफ्यूजन बहुत फैला रहा है, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन जो है लोगों में फैला रहा है ये ऑर्डर है कि दसवीं और बारहवीं कक्षा के जितने भी छात्र हैं वो स्कूल तो जाना चाहते हैं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन ने कंपलसरी कर दिया है कि उनको वैक्सीनेशन का डोज लगा होना चाहिए। मान लेते हैं कि कुछ ऐसे छात्र होंगे बारहवीं कक्षा में जिनकी आयु 18 से ऊपर की होगी और उन्होंने वैक्सीनेशन का डोज लिया होगा, लेकिन ज़्यादातर बारहवीं कक्षा के छात्र जो हैं वो सत्रह, साढ़े सत्रह या अट्ठारह के बीच में होते हैं, यानी कि वो वैक्सीनेशन नहीं लगा सकते। दसवीं कक्षा का तो आप भूल ही जाइए, दसवीं कक्षा में चौदह से सोलह के बीच में बच्चे होते हैं, तो चौदह से सोलह के उम्र के बच्चों के लिए अगर वैक्सीनेशन ही नहीं है तो ऐसे में वैक्सीनेशन कहाँ से लगाया जाएगा। और अट्ठारह साल का ऊपर कोई भी छात्र होगा मान लीजिए तो उसने वैक्सीनेशन लिया होगा, लेकिन जो सोलह, सत्रह, साढ़े सत्रह साल का छात्र बारहवीं कक्षा में पढ़ता है तो ऐसे में क्या वो छात्र स्कूल नहीं जा पाएगा? क्या वो उस पचास प्रतिशत की श्रेणी में नहीं आता है? क्या वो जो सरकार ने मेंशन किया है, जो डिस्ट्रिक्ट जो डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से ये जो ऑर्डर आया है, इसमें लिखा है कि पचास प्रतिशत ही गैदरिंग जो है वो स्कूल में होगी, यानी कि पचास प्रतिशत छात्रों को स्कूल में आने की अनुमति है। ऐसे में अध्यापक जो भी हैं उनको वैक्सीनेशन अनिवार्य है, बच्चों के लिए भी वैक्सीनेशन अनिवार्य है, लेकिन जब बच्चों को वैक्सीनेशन लगा ही नहीं होगा तो वो स्कूल में कैसे एंट्री कर सकते हैं? सबसे बड़ा सवाल और सबसे बड़ा कंफ्यूजन इस ऑर्डर में फिलहाल यही नजर आ रहा है, और इसी ऑर्डर को लेकर लोग जो हैं वो इस समय कंफ्यूजन में हैं कि अपने बच्चों को स्कूल भेजें या फिर नहीं भेजें। आपने तो कह दिया कि ठीक है स्कूल खोल देंगे, अच्छी बात है क्योंकि बीते दो साल से स्कूल बंद है, लेकिन स्कूल बंद होने का ये कतई मतलब, बीते एक, एक डेढ़ साल से स्कूल बंद है, तो ये इसका ये कतई मतलब नहीं है कि आप एक ऐसा ऑर्डर इशू कर दें जिस ऑर्डर में लोगों को कंफ्यूजन हो। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ये चाहिए कि इस ऑर्डर में अमेंडमेंट की जाए या फिर इस पर संज्ञान लिया जाए और इस ऑर्डर को तुरंत बदला जाए और एक नया ऑर्डर जो है वो इशू करा जाए। क्योंकि देखिए ज़्यादातर बच्चे बारहवीं कक्षा में, मैं बार-बार ये कह रहा हूँ कि ज़्यादातर बच्चे बारहवीं कक्षा में जो हैं वो सत्रह, साढ़े सत्रह और अट्ठारह के बीच में होते हैं, और जैसे ही वो बारहवीं पास करते हैं तो वो बालिग हो जाते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, ज़्यादातर मात्र दस से दस प्रतिशत ऐसे बच्चे होंगे जिनकी आयु 18 से ऊपर की होगी। खैर वो तो वैक्सीनेशन उन्होंने लिया होगा, लेकिन जो 18 से नीचे के हैं, 17 और 18 के बीच में हैं, 16 से 18 के बीच में हैं और बारहवीं कक्षा में हैं, उनका क्या होगा जनाब?
उनको वैक्सीनेशन कहाँ से दीजिएगा? उनके लिए आप कोई और ऑर्डर निकाल रहे हैं तो वो भी साझा कीजिएगा आम जनता से। अगर दसवीं कक्षा के छात्रों के लिए आप अनुमति दे रहे हैं कि वो स्कूल जा सकते हैं तो उनके लिए प्रोसीजर तो आपने बता दिया कि आरटीपीसीआर टेस्ट करवाना है, लेकिन उसके लिए भी दो दिन लगते हैं। अगर आपने आज करवाया है तो कल जाकर आपको वो आरटीपीसीआर का रिजल्ट मिलेगा, या फिर हो सकता है कि परसों मिलेगा। तो ऐसे में क्या वो दसवीं कक्षा का छात्र वो आरटीपीसीआर का टेस्ट लेकर दो दिन बाद स्कूल जा सकता है या नहीं? तो ये तमाम जानकारी जो है वो आपको आम जनता के साथ साझी करनी होगी। तो फिलहाल जो बीती रात में एक ऑर्डर आया था स्कूल को लेकर, वो हमने आपके साथ साझा किया है। और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा कि आपको क्या लगता है कि ये जो ऑर्डर निकाला गया है, इस ऑर्डर से आप सहमत हैं क्या? आपको लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोग देखते रहिए Early POST. कैमरामैन गगन के साथ Dev Thakur, जम्मू।